इंडियन कोला वार एक ऐसी वार जिसमें कॉंपटिशन है, पॉलिटिक्स है, कॉंफलिक्ट है और साज़श भी इस वार में बहुत सारे कमपनीज आये और गए सरकार ने धेरो नियम बनाये और तोड़े कमपनीज को खत्म करने के लिए साज़श तक रचा गया लेकिन अन्त में बस कुछी ब्रैंड सर्वाइब करने में काम्याब रहे तो दोस्तों आज के टाइम पर आप कोका कोला को पसंद करते हों थमजब को या फिर पेपसी को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता फर्क पड़ता है तो सिर्फ इस बात से कि इन सौप ड्रिंग्स ने आपके घर में जगा बनाने के लिए क्या-क्या पापड़ बेले हैं आज से पहले आपने बहुत से राइवलरी के किस्से सुने होंगे लेकिन ये इंडियन कोला वार उन सबसे कहीं ज़्यादा दिल्चस्प होने वाला है तो फिर चलिए शुरू करते हैं अब दोस्तों बहुत सारे लोगों को लगता है कि इंडिया में सौप ड्रिंग के शुरुवात तब होई थी जब कोका कोला और पैपसी आये थे जब सोडा को बना कर बेचना चुरू कर दिया था जल्दी ये कोल ड्रिंग इंडियन्स को खूब पसंद आने लगा जिसके बाद से रॉजर्स मुंबई के हर बार, होटल, रेस्टरों और क्लब की शान बन गया था लगबग 28 सालों तक रॉजर्स सोडा मार्केट का एक लौता किंग बना रहा लेकिन 1865 में इसका पहला कॉमपर्टीटर मार्केट में इंटर हुआ जिसका नाम था पलंजी सोडा ये सोडा लॉंच होते ही पुरे मार्केट में छा गया क्योंकि इसका रजबरी फ्लेवर लोगों को बहुत पसंद आया अब जब इन दोनों ड्रिंक्स की सक्सिस को कुछ पार्सी बिजनस मैंस ने देखा तो उन्होंने सोचा कि क्यो ना हम भी खुद का कार्बोनेटी ड्रिंक्स बना कर बेचे और फिर इसी सोच के साथ उन्होंने 1884 में अर्दसिर सोडा को लांच किया जो कि पॉलोंजी सोडा को डारेक्टली कॉम्पिटीट कर रहा था और ये भी मार्केट में काफी पॉपुलर हुआ और हाँ इसी बीच 1889 में ड्यूक सोडा को भी लांच किया गया था जो कि अगेन एक सक्सेसा भी थुआ था अब दोस्तों इस टाइम तक यूएस के अंदर कोका कोला भी लांच हो चुका था जो कि अमेरिकन्स के बीच में काफी पसंद किया जा रहा था जिसके बाद से कोका कोला ने यूएस से निकल कर बाकी के कंट्रीज में भी अपने पैर जमाने शुरू कर दिये लेकिन दोस्तों इंडियन मार्केट में एंटर करने में उन्हें अभी भी दो-तीन डेकेट्स लगने वाले थे इसी बीच इंडिया में कई सारे लोकल सोडा ब्रैंड आ चुके थे इसके अलावा गोली सोडा या बांटा लगबग हर छोटे से लेकर बड़े शहरों में बहुत ही वाइडली मिलने लगा था जिसके बाद से सोडा मार्केट में पहले के मुकाबले काफी ज़्यादा कॉमपटिशन बढ़ गया अब अगर हम सीधे आजादी के बात के भारत पर आएं तो उस समय कोका कोला को इंडियन मार्केट में एंटर होने की एक बहुत बड़ी अपर्चुनिटी दिखी और बिना इस बात को जाने कि इंडिया में पहले से ही लोकल ब्रैंड के बीच एक कोला वार चल रहा है इसने भी 1950 में डेली के अंदर अपना प्लैंट ओपेन कर दिया लेकिन दोस्तों जब सौब ड्रिंग मार्केट में इतने सारे प्लेयर्स उतर रहे हों तो भला पारले कैसे पीछे रह जाता कई सारे पॉपलर प्रोडर्क्स लॉंच करने के बाद पारले ने सोचा कि क्यों आप सौब ड्रिंग में भी अपने किसमा ताजमाई जाए इसलिए पारले ने उसी साल खुद का कोला लॉंच कर दिया जिस साल कोका कोला इंडिया में आया था अब पारले भारत में एक जाना माना ब्रैंड था जिसे इंडियन्स खुब पसंद भी किया करते थे इसे लिए कोका कोला को यह समस्ते देर नहीं लगी कि पारले से उसे भारी कॉमपटिशन मिलने वाला है लेकिन एक चीज जिसने कोका कोला के जलाहट को बढ़ा दिया था वो था पारले के सौब ड्रिंग का नाम और पैकेजिंग ऐसे में कोका कोला को लगने लगा कि इस नाम की वज़ा से लोगों में confusion create होगी और उसके ग्रहाँ ग्लूको कोला की तरफ shift हो सकते हैं इसलिए उसने पारले पर नाम बदलने के लिए case file कर दिया अब case की वज़ा से पारले ने ग्लूको कोला का नाम तो बदल दिया लेकिन इससे कोका कोला की problem का कोई solution नहीं निकला क्योंकि पारले ने अपनी इस drink का नाम बदल कर पारले कोला कर लिया था जो कि अभी भी कोका कोला से काफी similar ही था खैर इस विवात की वज़ा से इन दोनों companies के बीच लगभग दो सालों तक टशल चलता रहा और अखिरकार पारले ने हार मानते हुए soft drink market को अलविदा कह दिया लेकिन दोस्तों ये पारले soft drink market का अंत नहीं था बलकि वो कुछ ऐसा प्लान कर रहा था जिसके जरिये वो इस market में भी बना रहे और कोका कोला को डारेक कॉमपटीट भी ना करे इसके लिए 1952 में उसने अपना orange flavored soda launch किया जिसका नाम रखा गया था gold spot हालकि ये orange color का beverage बच्चों के 20 तो खूब पसंद किया गया लेकिन ये youngsters के बीच में कोई खास पहचान नहीं बना सका और इसी वज़ा से अगले एक दशक तक कोका कोला ही ज्यादातर इंडियन्स की पहली पसंद बना रहा हाँ कोका कोला को टकर देने के लिए उसका सबसे बड़ा competitor पेपसी भी अब इस market में आ चुका था लेकिन फिर भी यह brand लोगों के बीच कोका कोला के क्रेज को कम करने में नाकाम्याब रहा और इसी वज़ा से पेपसी के losses लगातार बढ़ते चले गए और अखिरकार 1962 में इसने इंडिया से exit ले लिया इधार पारले भी polarity के बाद 1971 में लिमका को बजार में उतारा गया जो की एक lemon flavored soft drink था अब क्योंकि भारत के हर गली नुकड़ पर गर्मियों में निमू पानी पिने वालों की भीड लगी ही रहती है ऐसे में लिमका ने काफी तेजी से market पकड़ ली और खास करके इस soft drink को महिलाएं काफी पसं लेकिन future में उसके साथ कोछ ऐसा होने वाला था जिसने उसे जड़ से उखाड फेका और इंडिया में उसका सालों का बनाया सामराज ये पलवर में तबाह हो गया असल में 1973 के आसपास देश financial crisis से गुजर रहा था इसे लिए उस समय के प्राइम मिनिस्टर इंद्रा गाधी ने foreign exchange regulation act यानि कि फेरा को इंडिया में लागू किया ताकि हमारे देश का पैसा ज्यादा मात्रा में बाहर ना जा पाए फेरा के according जो भी foreign companies इंडिया में अपना business operate कर रही हैं उनके लिए rule बनाया गया कि वो 40% से ज्यादा stake देश में नहीं रख सकती हैं अब दोस्तों कोका कोका कोला 100% foreign equity के साथ अपना business रन कर रहा था इसे लिए उसके सामने 60% छोड़ने का चैलेंज आ खड़ा हुआ Actually Indian market में survive करने के लिए कोका कोला ने लगभग दो दशक तक अपना फैसा और पुरा effort डाला था तब जाकर उसकी ये legacy कायम हो सकी थी ऐसे में सारे मेहनत पर पानी फेर कर इंडिया से वापस जाना उसके option में ही नहीं था इसे लिए company ने सरकार के साथ negotiation करना शुरू कर दिया अभी सरकार को मनाने मनाने का खेल चली रहा था तबी 25 जून 1975 को देश में emergency लागू हो गई और इस पर होने वाला फैसला कुछ समय के लिए थमसा गया इस टाइम तक swap drink market में दो ही बड़े player थे जिसमें पहले नंबर पर आता था Coca Cola and second पर Parlay लेकिन सरकार के दबाओ के बाद Coca Cola अपना market share कुछ हद तक कम करने लगा था जिस वज़ा से Parlay को अपना share बढ़ाने का मौका मिल गया इसी बीच 1976 में Parlay ने अपना mango flavor वाला soft drink लॉंच कर दिया जिसका नाम था माजा माजा market में आते ही इतना बड़ा हिट साबित हुआ कि उसकी legacy आज भी कायम है खैर वपस चलते हैं 1976 में तो उस समय हमारा देश बहुत तरह की political tension से गुजर रहा था जब emergency हटी, election हुए तो फिर नई सरकार सत्ता में आई और फिर मुरारजी देशाई देश के नए प्राइम मिनिस्टर बनाए गए साथी George Matthew Fernandez ने Union Minister for Industries का पत संभाला जिसके बाद से Coca-Cola की problem घटने की जगा और भी ज़्यादा बढ़ गई क्योंकि नई सरकार local brands को promote करना चाती थी इसे लिए उन्होंने Coca-Cola से कहा यगर वो इंडिया में रहना चाते हैं तो अपना steak कम करके 40% कर दे और बाकी के 60% किसी local partner को दे दे इतना ही नहीं Coca-Cola से उनके soft drink बनाने का secret formula भी सरकार द्वारा मागा गया अब दोस्तों अगर बात सिर्फ 40% steak की होती तो शायद Coca-Cola मान भी जाता लेकिन अपने secret formula को share करने से अच्छा उसने इंडिया को अलविदा कहना समझा इधर सरकार भी जानती थी कि चाहे कुछ भी हो जाए पर Coca-Cola कभी भी अपना secret formula नहीं देगा और इस तरह से वो देश छोड़ने पर मजबूर हो जाएगा एंड में यही हुआ और 1977 में Coca-Cola भारत से अपने operations को बंद करके चला गया लेकिन इसके जाने के बाद सरकार को वाकई कुछ profit हुआ भी या नहीं ये तो वही जाने लेकिन Coca-Cola के test को पसंद करने वाले लोगों को जरूर problem होनी शुरू हो गई इसका असर ये हुआ कि Coca-Cola बांगलादेश से स्मगल होकर इंडिया आने लगा और यहां उसे लोगों ने तीन गुना कीमत पर बेचना चुरू कर दिया अब जब सरकार ने इन प्रॉब्लम्स को देखा तो उसे खयाल आया कि क्यों ना Coca-Cola के प्रती पब्लिक के इस डिमांड को हम खुदी पूरा करें इसे लिए उन्होंने Coca-Cola के तरज पर अपना खुद का Cola ब्रैंड लांच किया जिसका नाम था डबल सेवन और इसे उस समय सर Coca-Cola के आज पास भी नहीं था इसी वज़ा से इस स्वाप ड्रिंग को कोई खास पॉपिलर्टी नहीं मिल सकी यानि कि सरकार Coca-Cola का अल्टरनेटीव पेश करने में फेल हो चुकी थी और लोगों के बीच इसकी डिमांड वैसी ही बनी रही इसके अलावा Coca-Cola के इंडिया से ज अब जब Pure Drinks के मालिक चरणजीत सिंग ने लोगों की बीच Coca-Cola की क्रेज को देखा तो उन्होंने अपनी खुद की Cola Drinks लाउंच करने की सोची लेकिन जिस तरह से लोगों ने डबल सेवन को नकार दिया था Pure Drinks को भी डर सताने लगा कि कहीं उनके साथ भी ऐसा ही ना हो कैमपा कोला का टेस्ट लोगों को खूब पसंद आया और ये लाउंच होते ही पूरे इंडियन मार्केट में पॉपलर हो गया इधर पारले जो हमेशा कोका कोला की मार्केट से दूर रहता था जब उसने देखा कि कोका कोला इंडिया छोड़ कर जा चुका है ऐसे में उसे मार्केट के अंदर एक बहुत बड़ी उम्मीद दिखाई दी और 1977 में ही इसने भी अपनी एक नई ड्रिंक थम्स अप को बलकि थम्स अप इंडियन्स की टेस्ट के एकॉर्डिंग लोकल स्पाइसेज और इंग्रेडियंट्स को मिला कर बनाया गया था अब थम्स अप मार्केट में कैसा परफॉर्म करेगा इसका अंदाजा कमपनी को भी नहीं था लेकिन कमाल की बात तो यह है किसके कोला मार्केट का लीडर बनने के लिए सौब डिरिंग का दाम रेडियोस करके प्राइस वार में शामिल हो गया लेकिन थम्स अपने एक नई स्ट्राटेजी अपनाई जहां उसने प्राइस कम करने की जगा बॉटल के साइज को बढ़ा दिया यानि कि जो थम्स अप पहले 200 ml में मिला करती थी वो सेम प्राइस पर 250 ml मिलने लगी और इसे महा कोला के नाम से अड्वोटाइज किया गया इस छोटी से स्ट्राटेजी का असर ये हुआ कि कुछी सालों में थम्स अप मार्केट का लीडर बन गया और कैमपा कोला अपना मार्केट शेयर लूज करने लगा 1980 के दौरान कैमपा कोला डबल सेवन और ड्यूक्स जैसे ब्रैंड्स को पीछे छोड़ते हुए थम्स अप अपनी मोनापोली क्रियेट कर चुका था हाला कि इस दौरान कई और भी प्लेयर्स मार्केट में इंटर हुए जैसे कि डिक्सी कोला, टोरिनो, सोसियो और बोरुंटो वगर है लेकिन इन में से कोई भी थम्स अप के मार्केट शेयर में सेंद नहीं लगा सका इधर पेपसी भी बार-बार इंडिया में रेंटर होने की कोशिश कर रहा था लेकिन हर बार उसकी अपील को सरकार ठुकरा दे रही थी अखिरकार पांस साल के नेगोशियेशन और पारलियमेंट में 20 बार डिबेट्स के बाद साल 1988 में राजीव गाधी की सरकार ने पेपसी को इंडिया में आने के लिए अलाव कर दिया क्योंकि देश के फाइनेशल कंडिशन बहुती ज़्यादा खराब होती जा रही थी लोगों के पास रोजगार नहीं थी और सरकार भी लोन में दबी जा रही थी ऐसे में अगर बाहर से इंवेस्टमेंट आता तो फिर देश के डेवलेप्मेंट में लगाया जा सकता था साथे जॉब क्रियेशन से लोगों का जीवन भी बहतर होता अब इसी सोच के साथ राजीव गाधी ने पेपसी के लिए इंडिया के दरवाजी तो खोल दिये सारे धमक्यों के बावजूद पेपसी इंडिया में पंजाब गौर्मेंट की पंजाब एग्रो इंडर्स्टियल कार्पोरेशन और वोल्टास इंडिया लिमिटेट के साथ जॉइंट वेंचर में एंटर कर जाती है विदेशी पेपसी को देशी रूप देने के लिए उसका नाम लहर पेपसी कर दिया गया जो शुरुबात में सिर्फ जैपूर, कानपूर, बैंगलोर और पंजाब में बिका करती थी लेकिन धेरे धेरे ये बड़े शहरों जैसे की डैली, बॉंबे और कैलकेटा में भी पहुँच गई इधर 1989 में कॉंग्रेस इलेक्शन हार गई और जनतादल के वीपी सिंग को प्राइम मिनिस्टर बनाया गया जिसके बाद पेपसी को डर सताने लगा कि अगर जॉर्ज फरनांडिस ने फिर से यूनियन मिनेस्टर फॉर इंडरस्टीज का पत संभाला तो उनका भी हाल कोका कोला के जैसे ही होगा लेकिन ये पेपसी की अच्छी किस्मत ही थी कि इस बार जॉर्ज फर्नांडेस को मिनिस्टर ओफ रेलिवेस का पत सौपा गया इसके बाद आया साल 1991 जब इंडियन गॉर्मेंट ने ग्लोबलाजेशन और लिब्रलाजेशन की शुरुवात की और अपनी डोमेस्टिक मार्केट को बाहरी कमपनीज के लिए ओपन कर दिया पैपसी ने भी इसका फायदा उठाते हुए पंजाब एक्ग्रो इंडिस्ट्रियल कार्पूरेशन और वोल्टास इंडिया के साथ अपना जॉइंट वेंचर खत्म कर दिया और 100% एक्विटी के साथ में बिजनस रन करने लगा इस तरह उसे बिना किसी दबाव या रेस्ट्रिक्शन्स के इंडिया के हर कोने में अपनी सॉप ड्रिंग्स को बेचने के अपरिशनटी मिल गई और जल्दी ये थम्जप का एक बहुत ही बड़ा कॉमपेटिटर बन गया पेपसी ने एडवर्टीजमेंट के लिए इंडियान मुवी स्टार जुही चावला को साइन किया तो वही थम्जप ट्रिकेट स्पॉंसर्शिप पर अपनी स्पेंडिंग्स को और भी ज़्यादा बढ़ाने लगा था और दोस्तों अभी इन दोनों में राइवल्री चली रही थी कि साल 1993 में कोका कोला ने इंडिया में दोबारा एंट्री ले लि और ये तीनों कमपनीज आपस में ही भीड़ गई हलाकि बाद में ये राइवलरी सर्फ कोका कोला एंड पेपसी के बीच रह गई क्योंकि कोका कोला ने पारले की गोल्ड स्पॉट, लिमका और थम्सप इन तीनों को ही 60 मिलियन डॉलर्स में खरीद लिया था अब देखा जाए तो जिस समय कोका कोला एंडियन मार्केट में रे इंटर हुआ था उस समय थम्सप के पास कोला सेग्मेंट में 80% मार्केट शेयर था साथी गोल्ड स्पॉट और लिमका भी इसके बहुत ही पॉपलर प्रोड़क्ट थे ऐसे में सवाल ये उठता है कि पारले के सामने अखिर ऐसी क्या मजबूरी आ गई कि उसे अपने सौप ड्रिंग ब्रैंड्स को बेचना पड़ गया असल में दोस्तों कोका कोला के पास इस मार्केट में पैर जमाने के लिए दो आप्शन्स थे पहला ये कि धीरे धीरे वो अपने ऑपरेशन्स को बढ़ाता यानि कि अपने प्लैंड्स लगाता डिस्ट्रिबूशन नेटवर्क इस्टेबलिश करता और टाइम के साथ इसका कंज्यूमर बेस इंक्रेज होने लगता और दूसरा अप्शन था दूसरे ब्रैंड के बॉटलर्स यानि कि जो सौप ड्रिंक्स की पैकेजिंग के साथ साथ ब्रैंडिंग और डिस्ट्रिबूशन का काम देखते थे उन्हें लालज देकर अपनी तरफ कर लेना अब इसमें से पहला आप्शन तो बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग था लेकिन कोका कोला को तो जल्द से जल्द अपनी लेगेसी कायम करनी थी इसलिए उसने सेकेंड आप्शन को चुना अब दोस्तों भले ही उस ताइम पर थम्जब के पास 80% मार्केट शियर था लेकिन इसके बिजनस मॉडल्स में कुछ बहुत बड़ी कम्या थी जैसे कि उनके पास 62 बॉटलर्स तो थे लेकिन थम्जब उनमें से सिर्फ चार का ही मालिक था और बाके के 58 इंडिपेडिनेंटली उपरेट कर रहे थे मतलब कि ये बचे हुए 58 बॉटलर्स कम्पनी की गाइडलाइन्स के कॉडिंग सिर्फ थम्जब को बनाने और डिस्ट्रिबूशन का काम किया करते थे ऐसे में थम्जब के बॉटलर्स को ज्यादा एमाउंट आफर करके कोका कोला ने अपनी तरफ कर लिया जिसके बाद से थम्जब के पास सिर्फ कुछी बॉटलर्स बचे और इसी वज़ा से थम्जब ना तो जी इतनी डिमांड थी उतने सौप ड्रिंग प्रेडियोस कर पा रहा था और ना ही डिस्ट्रिबूशन कर पाता था यही रीजन था कि थम्जब अपना मार्केट शियर खोने लगा इसके बाद से रमेश चोहान जो थम्जब को लीट कर रहे थे उन्हें यह समझते हुए देर नहीं लगी कि कोका कोला जैसे बड़े जैंट से लड़कर वो कमपनी का नुकसान ही करने वाले हैं क्योंकि एक बार मिली हार के बाद से पारले को यह समझ आ गया था कि इस तरह के कॉन्फलिक्ट में फसकर वो कभी भी सफल नहीं हो सकते इसे लिए रमेश चोहान ने बहुत ही दुख के साथ अपना ब्रैंड कोका कोला को बेज दिया क्योंकि उसने मार्केट लीडर को जो खरीद लिया था इसलिए जल्दी उसने अपना स्ट्रॉंग प्रजंस पुरे इंडिया में बना लिया स्पॉंसर्शिप कोका कोला के ही खाते में गया इस कैमपेण के लिए कोका कोला ने खूब खर्चा किया नुसरत फते अली खां की आवाज में एक कैमपेण सौंग बनवाया और धेर सारे पोस्टर्स और बैनर्स के साथ में एड फिल्म भी रन किये अब दोस्तों पेपसी के हाथ भले ही ये स्पॉंसर्शिप न लगी हो लेकिन इस मौके का उसने भी भरपूर फायदा उठाया और हर मैच में जम कर अपने आड सलाए कमाल की बाद तो ये है कि पेपसी ने अपने कैमपेण की टैग लाइन रखी थी नथिंग ओफिशल एबाउट इट जो की ओफिशल स्पॉंसर कोका कोला पर एक तंज कसा गया था इन दोनों ब्रैंड्स के बीच इस तरह की लड़ाई लगातार चलती रही क्योंकि एक तरब पेपसी सचिन और शारुक की पॉपलरिटी का फायदा उठाते हुए उनके साथ एड कर रही थी तो वही कोका कोला ने अमिर खान को अपना चहरा बनाया था और दोस्तों साल 2000 के बाद से कोई भी नया ब्रैंड अप कोला सेग्मेंट में उतरने की हिम्मत ही नहीं रखता था क्योंकि उसे पता था कि पेपसी या कोका कोला की मार्कू वो जहेली नहीं पायेगा इसलिए इन दोनों ने एक लंबे अर्चे से मार्केट का बड़ा हिस्सा अपने हाथों में ले रखा है लेकिन ये प्रोड़क्ट कस्तुमर को अट्रैक्ट नहीं कर सकी इसलिए जल्देई से बंद कर दिया गया इसके बाद से साल 2020 में बिसलरी ने एक बार फिर से लिमोनाटा और स्पाइसी को लॉंच किया जहां स्पाइसी को मसाला कोला के तरह एड़टाईज किया गया था हाला कि आप मेशे सायद ही कुछ ऐसी लोग होंगे यने की इस ड्रिंक के बारे में पता हो ऐसे में आप समझ ही सकते हैं कि इस से कोला सेग्मेंट में क्या ही असर पड़ा होगा इस तरह से आज भी इंडियन मार्केट में पेपसी और कोका कोला के बीच कोला वार जा रही है जिसमें मुकेश अमबानी की सपोर्ट से अब कैमपा कोला भी कोच चुका है जो की लंबे समय से गुम नाम था अब आने वाले समय में यह देखना काफी मज़ेदार होगा के फिलाल की तरह पेपसी और कोका कोला है इस कोला वार के विजेता बने रहते हैं या फिर कोई और ब्रैंड आकर इनके बाश्राहत को गिराता है वैसे आपका ओपेनियन क्या है हमें कमेंट जरूर करिएगा